हाय एवरीवन, बहुत सारे स्टूडेंट के मैसेजेस हैं कि सर ओमिक्रॉन की वजह से FSSAI का एग्ज़ाम कैंसिल हो सकता है क्या? देखो, FSSAI exam का पोस्टपोन होना वो इस बात पे डिपेंड करता है कि नंबर ऑफ़ कोविड केसेस किस रेट से इंडिया में इंक्रीज़ हो रहे हैं। थर्टी फर्स्ट दिसंबर का अगर मैं डाटा आपको बताऊं तो टोटल कोविड केसेस इंडिया में बाईस हज़ार सात सौ पचहत्तर यानी कि twenty two thousand seven hundred seventy five था, जो कि आज 4 जनवरी 2022 को thirty seven thousand three hundred seventy nine हो चुका है। तो नेक्स्ट जो 11 जनवरी होगा उसमें आपको 1 लाख प्लस केसेस आपको देखने को मिलेगा, यानी कि नेक्स्ट 17 जनवरी एक वीक के बाद, तो 2 वीक का गैप है अभी आपके पेपर में, तो 2 वीक के बाद 2 लाख से ज़्यादा केसेस हो सकते हैं इंडिया में। चांसेस है कि ये पेपर कैंसिल हो, डिपेंड करता है FSSAI का क्या डिसीजन है, FSSAI उस सिचुएशन पे क्या डिसीजन लेती है। प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो अगर एग्ज़ाम पोस्टपोन होता है तो बेनिफिट्स जो है उन सारे स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा होगा जिन्होंने अभी तक सीरियसली प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं करा है या फिर जिन्होंने अभी रिसेंटली प्रिपरेशन स्टार्ट करा है और जिनका सिलेबस अभी कवर नहीं हुआ है, तो उन्हें एक एज मिल जाएगा अपना प्रिपरेशन बिल्डअप करने का। अगर मैं कोन्स की बात करूं तो वे स्टूडेंट जो 3-4 महीने से लगातार सीरियसली प्रिपरेशन कर रहे हैं और वेट कर रहे हैं कि एग्ज़ाम कब हो, तो उन्हें थोड़ी देर के लिए बुरा लगेगा, लेकिन it is also an opportunity for them. मैं सभी स्टूडेंट को यही सजेस्ट करूंगा कि जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आती कि आपका एग्ज़ाम पोस्टपोन हो गया है, तब तक आप यही मानकर चलिए कि आपका एग्ज़ाम 17 से 20 जनवरी के बीच होगा और कोशिश करिए कि इस एग्ज़ाम के लिए आप अपना बेस्ट दें। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके सिटी में कोविड की क्या सिचुएशन है और के अनुसार ये एग्ज़ाम कैंसिल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। FSSAI exam से रिलेटेड बेस्ट कोर्सेज के लिए Nishant eAcademy ऐप जरूर डाउनलोड करें। Thanks for watching this video and wish you good luck for your paper.